प्रोग्राम में मैं हूँ अब की साथ बंदर शर्मा 25 मार्ड से लोगडाउन दागू होने की चलते सदकार ने आईटिया रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तिथी को 30 जून तक बढ़ा दिया है जिससे करदाताओं को काफी राहत मिली है और अब इस अंतिम तिथी में सर्फ 8 तिम और बचे हैं लेकिन अगर आप टेक्स में चूट चाते हैं तो आपके पास कहीं निवेश करने का ये अंतिम मौका होगा आज हम आपको कुछ ऑनलाइन टेक्स सेविंग निवेश विकल्पो की बारे में बताने जा रहे हैं भारतिय स्टेट बैंक, HDFC बैंक, ICICI बैंक जैसे सभी बड़े बैंक अपने ग्राहकों को ऑनलाइन पीपीएफ अकाउंट खोलने की सुविधा देते हैं इतना ही नहीं निवेशक ऑनलाइन माध्यम से ही अपने बैंक अकाउंट से पैसा पीपीएफ अकाउंट में ट्रांस्फर कर सकते हैं निवेशक PPF Account Statement जनरेट कर सकते हैं और Tax Saving के लिए उसे Investment Proof के रूप में जमा करा सकते हैं महत्वपूर बात PPF Account में एक साल में 500 रुपे से लेकर 1.5 लाक रुपे तक निवेश कर सकते हैं उसके बाद आता है Tax Saving Bank FD अगर आप इस आखरी समय में Tax बचाने की सोच रहे हैं तो Tax Saving Bank FD में भी दिवेश कर सकते हैं ये 5 साल की लौकिन अबधी के साथ आती है और ये FD इस समय 5.50 से 6% दिदा रिटर्न की पेशकर्ष कर रही है इस FD से प्राप्त व्याज आएकर योगे होती है अब बात करते हैं National Patient System की Tax Saving के लिए NPS Tier 1 अकाउंट को ओनलाइन भी खुलवाया जा सकता है ग्राहक अपने बेंक की ओनलाइन बेंकिंग सुविधा की माध्यन से NPS अकाउंट खुलवा सकते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के दौरान बेंक द्वारा आपकी KYC वेरिफिकेशन पूरी कर ली जाएगी अकाउंट खुल जाने के बाद निवेशक, इंटर्नेंट, बेंकिंग, क्रेडिट काड़ या डेबिट काड़ के माध्यम से निवेश कर सकते हैं तो दोस्तो इसी तरह की बाकी अपडेट को जाने के लिए हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलेगा जिससे आपको हर अपडेट की नोटिपिकेशन बिल सके तो बने रहे हमारे साथ और देखते रही ओकी क्रेडिट